मद्रेश के अपर मुख्या साचीव स्वास्ति मुहम्मद सुलेमान ने कोरोना के तीस्री लेहर के मद्रेश्यवारीयों वर रोप थाम के लिए बैठक की राजसरकार कोरोना संक्रिमन के तीसरी लहर के मंदे नज़त तयारी में जुट गई है दूसरी लहर से आई परिशानी को समझते वे उन कामियों को दूर करना पहली प्रात्रमिकता है ताकि किसी भी पीड़ित को कोई परिशानी के सामना नहीं करना पड़े यह बात अपर मुख्यस अचीव मौम्मद सुलिमान ने MGM कॉलेज में तयारी के सिलसले में आयो जित स्वास्त एवं प्रशासने गदीकार्यों के बैठक के बाद मीडिया से कही सुलिमान के मताबिक अभी यह तैन नहीं है कि तीसरी लहर आएगी या नहीं अगर आएगी तो इसका दायरा कितना रहेगा लेकिन हम इससे निपटने के लिए कोई कोर करसर नहीं छोडेंगे इससे पहले भी पूर्बुल में भी तीसरी लहर की आशनका को लेकर समिक्षा का कुछ क्या कुछ नहीं मेरा आज की बैठक में हमारे डीन साथ समिक्षा का एजेंडा तुरा डिफरेंट था आज हम लोग जो मेडिकल कॉलेज की विवस्थाएं हैं उसमें इसको मेडिकल कॉलेज को प्रेस्टीजियोस इंस्ट्यूशन बनाने के लिए क्या कर सकते हैं मूलते उस मुद्दों पे बात कर रहे थे जैसे सूपर स्पेशलेटी हॉस्पिटल अब बन गया है उसको किस तरह से चालू किया जाए ताके इन दोर के लोगों को उसका लाब मिले ऐसा आई का हमारा एक सेंटर बन रहा है उसको हम लोग अक्टूर में चालू करना चाहते हैं तो उसको क्या किया जा सकता है भविश्य में यहां अगर ट्रॉमा सेंटर बनाना हो या कुछ और सुविधाय विक्सित करनी हो तो आज बातचीत में मेडिकल कॉलेज की विवस्थाओं के सामान नमुद्धों पर हम दोगोंने बातचीत करें यह बहुत टेक्निकल इशू है और इस पे जो सही विचार है वो मेडिकल कमुनिटी से ही आते हैं और अल्टिमेटल यह होता है कि जब इंडियन कॉंसिल अप मेडिकल सच आएसी अमार जब कोई बात कहता है तो सरकार उसको मानती है अभी आएसी अमार ने ऐसा कोई विचा नहीं किया है जब उनसे हमको सुनने में मिलेगा तो मुस्का पालंस मनोबल वड़ाने की बात आपने की कि डॉक्टर तुम में चालू होना उसको सुपरस्पेशलिटी अस्पताल बनके तयार हो गया था लेकिन उस समय कोविड में उसकी रिक्वार्मेंट्स जादा थी तो उस हॉस्पिटल का उप्योग कोविड के लाज के लिए किया जाने लगा अब जैसे अभी उसमें खाली एक मरीज भरती है तो अब जरुबत इस बात की है कि चुके उसको सुपरस्पेशलिटी अस्पताल के रूप में विक्सित किया गया है तो जो विधाय महां होती है सु को और प्रोक्यूर करने हैं हम लोगों ने यह टार्गेट रखा है कि उसको भी हम अक्टूबर महा में एज़ा सुपरस्पेशलिटी हॉस्पिटल चालो कर सकें कि सरकार का पुरा फ्यास त्रीसरे लेहर को आने से जलेइर रोकने का है और कोशिश ये करना है कि त्रीसरे लएर नहां आए यह प्रश्ण के तैसरे लेहर की तो थुझा सा इसको डिफरेंट तरीके से देखने की जभ्षक है हमारी कोशिश यह है कि अगर हम कोविड अप्रोपिएट बिहेवियर को लगातार पॉब्लिसाइज कर सकें और साथ में वैक्सिनेशन को इंप्रूव कर सकें तो तीसरी लहर की संभावना कम हो जाएगी केसिज अगर आएंगे भी तो उनको अस्पतालों में जाने की जरूरत कम पड़ेगी आप लोग को पता है कि आंकड़े कहते हैं कि सिंगल डोस से भी बहुत प्रोटेक्शन मिलता है और डबल डोस के बाद तो 90% केसिज 95% केसिज को हॉस्पिटलाइज जान होने की जरूरत न तो उससे जो लोग प्रभावित भी होंगे उनको अस्पताल जाने की जरूरत नहीं होगी तो सिंगल वेव के बारे में जहां तक मैं कहना चाहूंगा कि हमारा प्रयास यह है कि वेव आये नाये अस्पतालों पे इतना लोड ना बढ़े जितना सेकंड वेव के टाइम पे तो कि डॉक्टर्स का मनोबल बनाया रखना हमारे लिए जरूरी है लगातार काम करते में हरा आदमी ठकता है तो कोशिश यह है कि अस्पतालों पे आने वाले प्रेशर को कम किया है जो सेंटर फॉर एक्सलेंस फॉर आई है वो करीबन 40 क्रोड की लागत से बन रहा है बिल् एक्रूट्मेंट अभी डीन साब ने शुरू कराया है तो हम लोग यह उम्मीद कर रहे हैं कि अक्टूबर में हमारा वो सेंटर चालू होगा तो एक बड़ी सुविधा खास तोर से जिनको आखों की बिमारी होती है उनका एक सेंटर फ एक्सलेंस के रूप में निशुल के सुविधा उपलब्ध होगी